आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वेज मसाला पुलाव की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनेगा। एक एक चावल का दाना इसमें अलग रहेगा और बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप वेज बिरयानी खा रहे हैं और बिल्कुल घर के मसालों से हमें इसे बनाना है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए अपनी वेज मसाला पुलाव बनाना स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ एकता और स्वागत है आपका Taste From Kitchen में।
तो पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है सवा कटोरी basmati rice, जिसे मैंने अच्छे से दो तीन पानी धो लिया है और आधे घंटे के लिए मैंने इसे भिगो दिया था। आधे घंटे से ज़्यादा देर आप इसे ना भिगोएं, नहीं तो ये सारे चावल टूटने लगेंगे। तो अब सबसे पहले हम चढ़ा लेंगे एक कुकर गैस पे और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच घी। फ्रेंड्स, आप इसे तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में बनाने पे इसका स्वाद और भी अच्छा आता है। तो जब घी मेल्ट हो जाएगी तो इसमें डाल देंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है तेज पत्ता, थोड़ा सा जीरा है यहाँ पे, एक है दालचीनी, तीन चार है लौंग, दो है छोटी इलायची और पाँच छः है यहाँ पे काली मिर्च। तो ये सब हम डाल देंगे इसमें और जब ये थोड़ा चटक जाएगा तो हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो ये देखिए मसाले डाल करके चला लीजिए, ये अच्छे से चटक गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो प्याज, जिसे मैंने स्लाइस में ऐसे काट लिया है और इन्हें अच्छे से चला करके ब्राउन कर लेंगे। तो फ्लेम को आप यहाँ मीडियम कर दीजिए और प्याज को भून लीजिए। तो प्याज भी भून गया है तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम भून लेंगे ताकि इसमें से कच्चापन निकल जाए। और जब अदरक लहसुन भुन जाएगा तो इसमें मैं डाल रही हूँ दो स्लिट की हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आपके ऊपर है, अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। और इन सब चीज़ों को अच्छे से भूनने के बाद अब बारी है सब्जी की। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है गोभी, गाजर, बीन्स और आलू। सब थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही ली है, कहीं की कई सारी सब्जियाँ हैं। तो ये देखिए, पहले हम हार्ड सब्जियाँ डाल देंगे, जैसे कि गोभी, आलू और ये गाजर है, और बीन्स को साइड कर देंगे, बाद में भूनेंगे। तो सब्जी को एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे ये सारी सब्जियाँ भुन गई हैं तो अब है हमारी हरी सब्जी की बारी। तो यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ बीन्स और साथ में डाल दे रही हूँ एक कप हरी मटर। तो आपके पास फ्रोजन मटर हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। सब्जियाँ बिल्कुल आपके ऊपर है, आप इसमें क्या डालना पसंद करते हैं। अगर आपके पास कई सारी सब्जी नहीं है तो सिर्फ आप आलू मटर डाल के भी इसे बना सकते हैं। तो इसे अच्छे से भून लीजिए और सब कुछ भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो वन फोर्थ चम्मच मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, आधा चम्मच है यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा चम्मच है जीरा पाउडर, आधा ही चम्मच है यहाँ पे रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच मैं डाल दे रही हूँ garam Masala और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए इन सबको मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे kitchen King masala भी डाला है, अगर आपके पास ना हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। तो इन सब मसालों को एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लें और जब मसाले भुन जाएंगे तो अब हम इसमें डाल देंगे लगभग वन फोर्थ कप फेटी हुई दही। फ्रेंड्स, दही डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है, एक अच्छा टैंगी फ्लेवर आ जाता है और बहुत ही अच्छी रिचनेस आ जाती है। तो दही को आप लो फ्लेम करके डालें, नहीं तो दही फटने का डर रहता है। और लो फ्लेम पे इसे लगभग एक से डेढ़ मिनट तक भून लें, जिससे इसमें से अच्छा ऑयल निकलने लगे। तो चलिए इसे भून लेते हैं अच्छे से। दही अच्छे से भुन गई है तो अब हमारी बारी है इसमें टमाटर डालने की। तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं जिसे मैंने काट लिया है और इसे भी मिक्स कर देंगे और साथ ही में हम डाल देंगे राइस। तो ये राइस मैं डाल दे रही हूँ। राइस का जो पानी है वो अभी हम नहीं डालेंगे, सिर्फ राइस राइस निकाल के डालेंगे ताकि इसे भी थोड़ी देर भून सकें। तो ये देखिए इस तरीके से सारा राइस मैंने निकाल दिया है, जो थोड़ा बहुत पानी था वो इसी में छोड़ दिया है। और इसमें साथ ही में मिला लेंगे नमक। तो मैंने सवा कटोरी राइस ली थी तो सवा चम्मच ही मैं इसमें नमक मिला दे रही हूँ, जिससे एकदम बराबर मिल बनेगा राइस में जो नमक रहता है, ना कम रहेगा ना ज़्यादा रहेगा। इसे अच्छे से मिला दीजिए, थोड़ा हल्के हाथ से चलाइए क्योंकि राइस जो है गीला रहता है तो वो टूटने का डर रहता है। और इसे चला करके कम से कम दो से तीन मिनट भून लीजिए। तो ये देखिए राइस भी अच्छे से भुन गया है। तो अब इसमें बारी है पानी डालने की। तो यहाँ पे अब हम पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है सवा कटोरी चावल, तो इसमें डाल देंगे लगभग दो कटोरी पानी। जिस कटोरी से चावल लिया है उसी कटोरी से आप पानी भी डालिए। तो दो कटोरी पानी मैं डाल दे रही हूँ और इसके बाद हम कुकर को बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, जितना रहता है ना कि डबल डालना है, डबल नहीं डालते हैं, कुकर में थोड़ा सा कम पानी डालते हैं जिससे चावल बिल्कुल खिला खिला बने। तो यहाँ पर मैंने लिड लगा दी है और अब इसमें एक सीटी आने तक इसे पका लेंगे और एक सीटी के बाद दो मिनट तक ढक के इसे और पकाएंगे लो फ्लेम पे। इसके बाद इसे बुझा देंगे। तो कुकर में एक सीटी आ गई है और इसे मैं कम कर दे रही हूँ और दो मिनट अभी इसे और पका लेंगे और उसके बाद इसकी पूरी स्टीम निकल जाएगी, तभी हम ये कुकर खोलेंगे। तो ये देखिए चावल की स्टीम निकल गई थी, कुकर को मैंने खोल दिया है और ये देखिए इस तरीके से चम्मच पे हटाने पे एक एक चावल का दाना इसमें अलग हो जा रहा है। तो अभी कम से कम इसे 15 से 20 मिनट आप ऐसे ही खोल करके सिर्फ ढक्कन ऊपर से पलट करके रख दीजिए, जिससे कि इसका एक एक चावल का दाना खिला खिला निकलेगा। बहुत गरम गरम हम निकालेंगे तो ये चिपक जाएगा। तो डिलीशियस सा हमारा वेज मसाला पुलाव बनके यहाँ पे रेडी हो गया है। इसका टेस्ट बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि आप वेज बिरयानी खा रहे हैं। आप इसे दही के साथ सर्व कर सकते हैं और या फिर आप ऐसे ही घी डाल करके इसे खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो अपने घर पे बना के ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को ये कैसा लगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे आने वाली नई वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और ऐसी और बहुत सारी वीडियो के आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां भी जाके ज़रूर चेक कर लें। तो मिलती हूँ आपसे कुछ नई यमी टेस्टी रेसिपीज के साथ। Till then take care and bye bye.